स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे यूटूब चैनल पर तो आज क्लास 10 के गडित डाक्टर मनोहरी प्रकासन से प्रशनावली 3 यच के बारे में अध्यन करेंगे तो यह प्रत दीन 7 बजे सुव में लाइब क्लास चलता है तो आप सभी विद्यार्थी इस लाइब क्लास से जुड़िए और प्रत दिन मेरे वीडियो को देखिए और एक अच्छे से नोट्स को बनाते चलिए तो पिछले भाग में प्रशन नमबर 1 से लेकर के प्रशन नमबर 12 तक के सभी प्रशनों को हल करके वीडियो अपलोट कर दिया गया है यदि उस भाग का वीडियो आप नहीं देखे होंगे तो प्लैलिस्ट में वीडियो है वहां से जाकर के वीडियो को देख सकते हैं इस भाग में प्रशन नमबर 13 से लेकर के आगे के सभी प्रशनों को हल करके बताया जाएगा तो प्रशन नमबर 13 है दियान से देखिए प्रशन नमबर 13 को और अपने कॉपी में इसे नोट करते भी चलिए तो प्रशन नमबर 13 है यस ने एक टेश्ट में 40 अंक अरजित किये मतलब यस नाम के एक विद्यार्थी है और टेश्ट में 40 अंक अरजित किये जब उसे परतेक सही उतर पर 3 अंक मिलते है मतलब जो सही है उस पर 3 अंक मिलते है जो असुद है एक अंक कटवती की गई मतलब जो सही उतर है उस पर 3 अंक और असुद उतर पर 1 अंक कटवती की गई अब यहां तक जो है पहली सर्थ हो गया यदि उसे सही उतर पर चार अंक मिलते हैं अब वाले यहां सही उतर पर तीन अंक मिलते थे अब कितना मिलना है तो चार अंक मिलते हैं तथा असुद उतर पर दो अंक कटते हैं तो यस कितने अंक पर आप करते हैं पचास अंक अरजित करता है टेस्ट में कितने प्रस्ण थे अब टेस्ट में कितने प्रस्ण थे गड़ना करना है तो यहाँ पे प्रस्ण में दो सर्थ दिया गया है तो सबसे पहले यह लिखेंगे हल और हल लिखने के बाल लिखेंगे कि सही प्रस्णों की उतर देने की संख्या यक्स है, सही प्रश्णों को उतर देने की संख्या क्या है, यक्स है, बराबर यक्स और असुद्ध प्रश्णों को उतर देने की संख्या हुआई है, मतलब जो सही है, उसका संख्या यक्समाली है, जो असुद्ध है, उसकी संख्या य है, तो कुल प्रश्ण कितना होगा, तो कुल प्रश्ण जो है, दोनों प्रश्ण को जोड लेंगे, तो कुल प्रश्ण बराबर क्या होगया, यक्स पलस Y, मतलब यह सही प्रशनों की संख्या, और यह जो है असुद प्रशनों की संख्या तो X पलस Y हो जाएगा अब यहां लिखेंगे पहली सर्थ से, अब पहली सर्थ में कोशन में क्या कहा गया है तो तीन अंक मिले और असुद पर एक अंक कटवती जब हो गया, तो वह कितना अंक पाया चालिस अंक पाया तो अब यहां लिखेंगे पहली सर्थ से तो पहली सर्थ से तीन अंक सही तीन अंक पर उतर जो क्या है सही है, तो यहां तीन Y लिखेंगे क्योंकि तीन यक्स का मतलब यह हो गया कि तीन जो प्रश्ण इनका क्या है मतलब एक प्रश्ण पर जो सही उतर कितना अंक मिला है तीन तीन यक्स लिख लेंगे माइनस करेंगे कटवती का मतलब माइनस हो जाता है और एक अंक कटवती होगा तो असुद प्रश्णों में एक अंक का जो कटवती हो जाएगा तो यहां हो जाएगा y बराबर कितना प्राप्थ हुआ चालिस एक बार और समझेंगे अब यहां 3x का मतलब यह हो गया कि 1 प्रश्ण सही होने पर तो यहां पर यहां पर एक अंक का जो हो जाएगा समझ में आ जाएगा दूसरी सर्थ में कितने अंक मिलते हैं तो चार अंक मिलते हैं तो यहां लिखेंगे चार अंक सही पे अब दो अंक जो है असुद पे तो 2y हो जाएगा बराबर जो है 50 लिख लेंगे एक बार और ध्यान देंगे सुद्ध पे चार अंक और सुद्ध पे दो अंक की क्या हो गया कटवती हो गया है अब दो इसमें से जो है कामा ले सकते हैं तो दो यक्स हो जाएगा माइनस माइनस हो जाएगा वाई हो जाएगा बराबर जो है पचास हो गया अब इसमें से जब दो कामन ले लेंगे तो ये चार है तो दो हो जाएगा दो दूना चार होता है और इसमें से दो बाहर ले लेंगे तो आई होगे दो को नीचे भिश देंगे तो अब क्या बनेगा dho x-y बराबर 50 बटा 2, 2 से 50 को क्या कर देंगे? काट देंगे तो अब क्या बनेगा 2 x-y बराबर 25 अब बन गया समीकर नमबर 2 अब समीकर एक और समीकर दो जब बन गया तो बस थोड़ा सा धियान देंगे समझ में आ जाएगा यहाँ पर माइनस y है और यहाँ पर भी माइनस y है तो दोनों जो है समानचीन है तो यहाँ लिख देंगे समीक एक में से समीक दो को क्या करेंगे घटाने पर समीक एक माइनस समीक रड़ दो से समीक एक में से समीक दो को क्या कर देंगे घटा देंगे तो समय करें एक क्या है तो तीन एक्स माइनस y बराबर क्या है चालिस है दो एक्स माइनस y बराबर क्या है पचीस है अब इसको घटाएंगे तो घटाएंगे तो क्या बनेगा यह माइनस यह क्या हो जाएगा पलस यह क्या हो जाएगा माइनस अब y से y जो है y plus 1% y क्या है minus 2% y को कार देंगे 3 x में से जब 2 x को घटा देंगे तो x हो जाएगा बराबर 40 में से 25 घटाएगे तो क्या हो जाएगा 15 15 हो गया तो x का मान जब 15 आ गएगा तो x का मान किसी भी हगर समी का में रख दिया जाए तो किस का मान निकल जाएगा Y का मान निकल जाएगा तो यहां नहीं देंगे यक्स का मान यक्स का मान समी करण एक में रखने पर समी के एक में रखने पर अब समी के एक में जो है यक्स का मान रख देंगे रखने पर तो समय के एक क्या है तो समय के एक जो है तीन यक्स माइनस वाई बराबर क्या है चालिस है अब यह मान रखेंगे तीन गुड़े यक्स का मान पंदरह माइनस वाई बराबर चालिस अब पंदरह में 45 घटा देंगे तो क्या आएगा माइनस y बराबर माइनस 5 माइनस से माइनस को कार देंगे y बराबर आ गया 5 तो y का मान 5 आ गया और yaks का मान क्या है 15 आ गया तो अब यहाँ नीचे लिखतेंगे अतह अतह प्रशनों की संख्या तो प्रशनों की संख्या क्या हो जाएगा दोनों का क्या कर लेंगे जोड कर लेंगे क्योंकि जोड माना गया था यक्स प्लस वाई अब यक्स का मान जो जित्रा निकला है और वाई का मान जो निकला है अब यहाँ पे रख लेंगे और दोनों को जोड लेंगे तो यहां लिख लेंगे 20, तो प्रशनों की संख्या टोटल क्या हो गया, बिस हो गया, तो प्रशन नमबर 13 आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा, अब सीखेंगे प्रशन नमबर 14, तो कोश्यन नमबर 14 है, एक राजमार्ग पर दो अस्थान A और B, सो कीमी की दूरी पर है, उसको क्या कहते हैं, राजमार्ग कहा जाता है, दो अस्थान है, A और क्या है B है, सो कीमे की दूरी पर है एक कार A से तथा दूसरी कार B से एक ही समय पर चलना आरम करती है मतलब एक जो कार है उसका नाम A है और दूसरी कार जो है उसका नाम है B है एक ही समय पर चलना आरम करती है यदि यह कारे भिन भिन चालों से एक ही दिसा में चलती है तो पांच घंटे पश्चात मिलती हैं दोनों कारों की चाल ग्याद कीजिए तो अब यहां लिखेंगे हल और हल लिखने के बाल लिखेंगे कि एक कार की चाल यह लिख सकते हैं माना कार एक की चाल याक्स है माना जो कार एक की चाल क्या है याक्स तथा कार बी की चाल क्या है वाई है तो अब यहां पर जब चाल जो है याक्स है और यहां जो चाल माने है क्या है वाई है अब एक घंटे पे पहले निकालेंगे एक घंटे में कार द्वारा चली गई दूरी तो दूरी का सुत्र क्या होता है चाल गुडे समय होता है आप सभी भी द्यार्थी जानते होंगे कि दूरी के सुत्र क्या होता है चाल गुडे जो है समय होता है तो चाल जो है एक कार की चाल क्या है यक्स है समय क्या है एक घंटे है तो एक से गुड़ा कर लेंगे यक्स में एक का गुड़ा करेंगे तो क्या बन जाएगा यक्स हो जाएगा अब यहाँ एक घंटे में एक कार की चाल निकल गया इसी प्रकार अब यहाँ लिखेंगे एक गंटे में ये गंटे में बी कार द्वारा चली गई दुरी चली गई दुरी अब यहां जो है अभी उपर देखिए ये कार द्वारा चली गई दुरी निकाले हैं अब बी कार द्वारा जो है चली गई दुरी दुरी के सुत्र क्या होता है तो सुत्र होता है चाल गुडे क्य जो है B-Car है तो B-Car का चाल Y है समै 1 है Y में गुडा करेंगे तो Y हो जाएगा तो 1 गंटे में Charge मतलब 1 गंटे में A-Car दोरा चले गे दूरी यक्स हो गया और 1 गंटे में B दोरा कार जो चले गे दूरी क्या है Y है तो कुल दूरी प्रश्ड में कितना दिया गया था तो कुल दूरी जो है 100 कीमी दिया गया था कितने 100 तो अब 100 कीमी जो है तो यक्स कीमी जो है पहला कार और वाई कीमी जो है दूसरा कार बराबर क्या हो जाएगा 100 हो जाएगा अब यह बन गया समीकरर नमबर 1 तो समय के एक आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा अब जो है पांच घंटे पस्चात मिलती हैं तो अब एक घंटे के जगा अपर अब क्या लिखेंगे पांच घंटे कितने घंटे पांच घंटे में एकार एकार द्वारा चली गई दूरी अब एक कार द्वारा चली गई दूरी तो सुत्र क्या होता है चाल गुड़े क्या होता है समय होता है अब एक कार का चाल कितना माना गया था तो याक्स है समय जो है पांच घंटा पांच में एक्स का गुड़ा करेंगे तो पांच याक्स तो पांच यक कैसे बना समझ में आ गया होगा क्योंकि पांच घंटे में अब ये पांच घंटे में जो चली गई दूरी निकला है जो एकार का था अब इसी परकार यहां लिख लेंगे पांच घंटे में अब यहां लिखेंगे बी कार द्वारा चली गई दूरी चली गई द दूरी तो अब यहां सुत्र क्या होता है दूरी के सुत्र क्या होता है चाल गुड़े समय तो चाल कितना है तो चाल जो है वाई है समय पांच पांच में वाई के गुड़ा करेंगे पांच वाई तो पांच वाई कैसे बना समझ में आ गया होगा आप लोग को अब जो है दोन कारो के जौ चले गए दुरी का अंतर कितना है, तो 100 किमी है, यहां लिख देंगे दोनों, कारो का, दोनों कारो, द्वारा, दोनों कारो द्वारा, तैं की गई, तैं की गई, दुरियों में अंतर, दूरियों में अंतर कितने का अंतर था तो अंतर जो है 100 कीमी के बराबर था कितने का 100 कीमी के बराबर है तो दोनों कारों द्वारा जो चलिए गे दूरियों में अंतर जो है 100 कीमी के अंतर के क्या है बराबर है प्रस्ट में दिया गया है तो अब यह दोनों कार जब 5 घंटा में मिले हैं तो पहला क्या है 5 x हो जाएगा चली यह दूरी है और यह क्या होगा 5 y हो जाएगा अंतर मतलब माइनस होता है बराबर क्या हो जाएगा 100 हो जाएगा इसमें 5 कामा ले लेंगे तो क्या बनेगा x-y बराबर क्या हो जाएगा 100 5 को नीचे भेज लेंगे तो x-y बराबर क्या हो जाएगा x-y बराबर हो जाएगा अब यह 100 बटा जो है 5 हो जाएगा 100 बटा 5 हो जाएगा 5 से 100 को कार देंगे तो x-y बराबर क्या हो जाएगा 20 हो जाएगा अब यह बन गया समीकर नंबर जो है दो, समीकर दो बन गया, अब समीकर एक और समीकर दो को जब ध्यान से देखेंगे, तो आप लोग को समझ में आज एक्स माइनस वाई बराबर यह बी से है, और यह जो है एक्स प्लस वाई बराबर सो है समीकर एक, अब दोनों समीकर को काक करेंगे जोड लेंगे तो नीचे लिखेंगे समीकर एक और समीकर दो को जोडने पर अब नीचे लिखेंगे यहाँ पर समीकर एक तथा समीकर दो को क्या करेंगे जोडने पर समीकर दो को जोडने पर अब समीकर दोनों को क्या कर लेंगे जोड लेंगे तो जब जोडेंगे त y को कार देंगे अब बने गए 2 x बराबर हो जाएगा 120 क्योंकि यह y प्लस है और y क्या है माइनस एक कर जाएगा अब 2 को नीचे भेज देंगे तो x बराबर 120 बटा जो है 2 हो जाएगा 120 बटा दो 2 से कार देंगे तो x कामान क्या गया 60 हा गया अब x कामान 60 हा गया तो x कामान क इसी वी समीका में रख दिया जाएगा, तो किस का मान निकल जाएगा, Y का मान निकल जाएगा, तो X बराबर 60 जो निकला है, वो समीका नमबर 1 में रखने पर, अब समीका 1 में जो है, X का मान को क्या करेंगे, रख लेंगे समीका 1 में रखने पर, तो समी के एक क्या है तो समी के एक में क्या बताए गया था एक्स पलस वाई बराबर क्या है सो अब एक्स के जगा पे क्या निकला है साथ पलस वाई बराबर सो साथ को पच्छांतर करेंगे तो वाई बराबर क्या हो जाएगा सो माइनस सो माइनस साथ अब सौ मिर से जब साथ को घटा देंगे तो क्या जाएगा सौ मिर से साथ घट जाएगा तो वाई बराबर क्या गया चालिस मतलब वाई का मान जो आया चालिस आ गया तो एकार की चाल और बीकार की चाल क्या होगा तो अब यहाँ नीचे लिखेंगे अतह अतह एकार की चाल एकार की चाल क्या माना गया था तो एकार की चाल यक्स माना गया था और यक्स का मान कितना निकला है 60 निकला है यहां लिख देंगे 60 कीमी प्रति घंटा यह किसका चाल है तो एकार का अब यहां लिखेंगे बीकार की चाल तो B कार की चाल क्या माना गया था तो B कार की चाल Y माना गया था तो Y बराबर क्या हो जाएगा 40 हो जाएगा कीमी प्रती घंटा तो समझ में आ गया होगा तो आज जो हम लोग पढ़े हैं प्रशन नमबर जो है 12, नए प्रशन नमबर 13 और प्रश्ण नमबर 14 को हल करके बताया गया तो आज का प्रश्ण आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा यदि आपको समझ में नहीं आया होगा तो वीडियो को एक बार और देखिएगा जिससे आपको पूरा समझ में आ जाएगा तो आज का पढ़ाई जो है इतना अब कल मिलते हैं सुबस साथ बजे अगले जो है भाग में तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार